हेलो नमस्कार, जय हिंद। हम लोग बात करने वाले हैं EMRS JSA के टाइपिंग टेस्ट के बारे में कि टाइपिंग किस प्रकार से होगी, फंड कौन सा होगा, क्या स्पीड होगी इत्यादि के बारे में, टाइपिंग के बारे में संपूर्ण जानकारी आपको इस विडियो में प्रोवाइड कराएंगे। तो विडियो में बने रहें, विडियो को पूरा देखें, लाइक कर दें, शेयर भी कर दें और चैनल को सब्सक्राइब अभी तक नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लें, जिससे इस प्रकार की इन्फॉर्मेटिव विडियो आपको समय समय से मिलती रहे। और एक बात और है कि कमेंट बॉक्स में इस विडियो को देखने के बाद भी अगर किसी प्रकार का आपका सस्पेंस बच जाता है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देंगे। आपके सभी कमेंट्स के आधार पर मैं लाइव आकर आपको समझा दूंगा कि कैसे किस प्रकार से क्या होने वाला है, जल्दी समझा दूंगा, तो इसमें कमेंट जरूर करेंगे आप लोग। <clears throat> देखिए, सबसे पहला क्वेश्चन ये है, बहुत सारे बच्चों का सबसे पहला क्वेश्चन ये है कि कीबोर्ड किस प्रकार का मिलेगा, कीबोर्ड किस प्रकार का मिलेगा। तो कीबोर्ड किसी प्रकार का मिल सकता है, कीबोर्ड नया मिल सकता है, पुराना मिल सकता है, इन्फ्लुएंट भी मिल सकता है, जाम भी मिल सकता है, लेकिन किसी प्रकार की समस्या नहीं होगी क्रिकेट में। ऐसा नहीं होगा कि कीबोर्ड का कोई बटन ही नहीं है, ऐसा नहीं होगा। आप अगर ऐसा होता है, आप कीबोर्ड को अपने कीबोर्ड के आपके पास जो जो भी कीबोर्ड मिलेगा उस कीबोर्ड को आपके पास टाइम होगा, आपका कीबोर्ड को चेक कर लेंगे पहले। अब आपको चेक करने का टाइम दिया जाएगा, कीबोर्ड को चेक कर लेंगे, कीबोर्ड कीबोर्ड ठीक ठाक होगा तो आप उस पर टाइप देंगे, वरना उसको चेंज भी करवा सकते हैं वहीं पर उसी समय, तो आपका चेंज भी हो जाएगा। हाँ, लेकिन कीबोर्ड किसी प्रकार का मिल सकता है। अब कीबोर्ड में दो चीज़ें हैं, कीबोर्ड आपको नया मिल सकता है, बिल्कुल इन्फ्लुएंट प्रकार का अगर मिल जाएगा, <clears throat> आप बदल कर इन्फ्लुएंट प्रकार का बिल्कुल कीबोर्ड लेंगे तो भी आपको समस्या हो जाएगी। समस्या होगी जब स्पीड में टाइप करेंगे ना तो को, कोई कोई की बार दो बार दब जाया करेगा, अनजाने में कोई की दबाएंगे एक बार दब जाएगा दो बार। बिल्कुल इन्फ्लुएंट इन्फ्लुएंट लेंगे कीबोर्ड तो इसकी समस्या यही होगी। अगर बिल्कुल इन्फ्लुएंट कीबोर्ड लेंगे तो यही समस्या होगी, इसलिए बिल्कुल इन्फ्लुएंट नहीं लेना है, बिल्कुल जाम कीबोर्ड भी नहीं लेना है, क्योंकि जाम कीबोर्ड लेंगे तो दबाएंगे तो तेज टाइपिंग करेंगे, दबाएंगे दबेगा ही नहीं, ज़्यादा जोर देना पड़ेगा, इसलिए आपकी स्पीड घटेगी। तो बहुत ज़्यादा जाम कीबोर्ड भी नहीं लेना है, मीडियम का लेना है, ठीक है। अपना चेक कर लेंगे और जो मीडियम प्रकार का कीबोर्ड होगा वहीं लेंगे। ये नहीं कि ये नया दिख रहा है तो इन्फ्लुएंट है तो उसी को ले लें, नहीं, ऐसा नहीं करेंगे। या कोई जाम हो तो उसको भी नहीं लेंगे, एक मिड का बीच का रास्ता एक निकालेंगे, ठीक है ना। दोनों में क्या समस्या मैंने समझा दिया आपको। बैक स्पेस, बहुत सारे बच्चों का ये क्वेश्चन है कि बैक स्पेस ऑन रहेगा कि नहीं, यूज कर पाएंगे कि नहीं बैक स्पेस का। तो बैक स्पेस का बिल्कुल यूज कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं होगी, अनलॉक नहीं होगा, बैक स्पेस ऑन रहेगा, अनलॉक रहेगा। लेकिन बैक स्पेस का कम से कम यूज करना है। बैक स्पेस का जितना ही ज़्यादा यूज करेंगे आपकी स्पीड तुरंत घटेगी, इसलिए बैक स्पेस का कम का कम से कम यूज करेंगे। अभी से आप आदत बना लीजिए कि बैक स्पेस का कम से कम यूज करें। हालांकि जरूरत पड़ने पर यूज कर सकते हैं, लेकिन जितना ही कम से कम बैक स्पेस का यूज करेंगे उतना ही आपकी टाइपिंग स्पीड बढ़ेगी। क्योंकि एक क्योंकि एक वर्ड अगर गलत होता है उसको बैक स्पेस करने के लिए कम से कम दो तीन वर्ड के बराबर का टाइम लग जाता है उसको बैक स्पेस करने के लिए, तो इसलिए वहाँ पर टाइम खर्च होता है और आ, आपकी स्पीड घट जाती है। तो आपको अनलॉक तो जरूर रहेगा, लेकिन आप कोशिश करें कि बैक स्पेस कम से कम ही यूज करें। अगला क्वेश्चन ये है कि टोटल मार्क्स कितना होगा। तो टोटल मार्क्स 50 होगा, जिसमें कम से कम 20 मार्क्स आपको लाना अनिवार्य होगा।
इससे कम लाएंगे तो फेल कर दिए जाएंगे। अब दूसरी बात की अगली बात यह है कि टाइपिंग स्पीड क्या होगी। देखिए हिंदी अगर देते हैं तो आपकी थर्टी वर्ड पर, थर्टी वर्ड पर मिनट, यानी कि तीस शब्द प्रति मिनट की टाइपिंग स्पीड होगी। कम से कम तीस शब्द प्रति मिनट, अधिक से अधिक आप चाहे जितना दे सकते हैं, लेकिन कम से कम तीस शब्द प्रति मिनट की टाइपिंग होगी। इंग्लिश के लिए कम से कम पैंतीस शब्द प्रति मिनट की टाइपिंग होगी। तो हिंदी और इंग्लिश दोनों के लिए अलग अलग टाइपिंग स्पीड होगी। आप हिंदी देते हैं तो उसके लिए तीस वर्ड प्रति मिनट, इंग्लिश की टाइपिंग देते हैं तो उसके लिए पैंतीस वर्ड प्रति मिनट। ये तभी संभव है जब कम से कम चालीस बयालीस तक कर जाएं, क्योंकि आप यहाँ जो टाइपिंग करते हैं ना, किसी भी सॉफ्टवेयर पर करते हैं तो हाईलाइटेड होता है। अगला क्वेश्चन ये भी है कि क्या हाईलाइटेड होगा क्या? तो नहीं, बिल्कुल हाईलाइटेड नहीं होगा। कोई भी आप वर्ड को टाइप करेंगे, आपके जो है कि वर्ड के ऊपर यहाँ पर पैराग्राफ दिखा दिया जाएगा। पैराग्राफ, यहाँ पैराग्राफ जो है कि यहाँ पर कुछ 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 लिखा होगा, जो कुछ भी लिखा हो हिंदी में इंग्लिश में जिसका टाइपिंग दे रहे हो, तो यहाँ पर कुछ लिखा होगा, यहाँ पर लिखा होगा। ऑटो स्क्रॉल होगा क्या अगर, और यहाँ पर बॉक्स होगा जहाँ पर आप टाइपिंग टाइपिंग करेंगे यहाँ पर, तो ऑटो स्क्रॉल होगा क्या? नहीं, ऑटो स्क्रॉल नहीं होगा। यहाँ पर आपका जो है कि माउस से अथवा यहाँ पर तीर ले जाकर यहाँ पर स्क्रॉल करना पड़ेगा, अपने से स्क्रॉल नहीं होगा, ऑटो स्क्रॉल नहीं होगा। बाकी हाईलाइट जो करेंगे यहाँ पर जिस चीज़ को टाइप करेंगे वो शब्द यहाँ पर हाईलाइट होगा नहीं, हाईलाइट भी नहीं होगा। तो आपको पता कैसे चलेगा? आपको ध्यान देना पड़ेगा, आपको अपने से पता नहीं चलेगा, आपको ध्यान देना पड़ेगा। गलती से भी अगर आप भूल गए तो समझ लीजिए कि आठ दस वर्ड का नुकसान हो गया। <laughs> अगर भूल गए गलती से भी कि कहाँ हम टाइप कर रहे थे तो आठ दस वर्ड का नुकसान हो गया। इसलिए भूलना नहीं है, ध्यान देना है, क्योंकि ऑटो स्क्रॉल नहीं होगा, हाईलाइटेड भी नहीं होगा, बाकी सब होगा। बैक स्पेस काम करेगा, सब कुछ काम करेगा, इंस्क्रिप्टेड टाइपिंग होगी। आप जिस भी सॉफ्टवेयर पर टाइपिंग करते हैं अभी से आप प्रैक्टिस शुरू कर दीजिए कि जो हाईलाइटेड दिखाता है ना आपके, जब आप कंप्यूटर पर पीसी पर, वहाँ भी कंप्यूटर पीसी पर ही टाइपिंग होगा। पीसी मतलब पर्सनल कंप्यूटर, तो कंप्यूटर पर ही टाइपिंग होगा। आप जिस कंप्यूटर पर टाइपिंग टाइपिंग करते हैं वहाँ पर ऑटो स्क्रॉल ऑफ करने का ऑप्शन होता है, तो आप ऑटो स्क्रॉल ऑफ करके ही टाइपिंग करें, प्रैक्टिस करें, क्योंकि वहाँ भी ऑटो स्क्रॉल ऑफ ही रहेगा। हाईलाइटेड आपका भी ऑप्शन होता है, हाईलाइटेड को भी आप कर लें, क्योंकि वहाँ भी हाईलाइट नहीं होगा। तो ये चीज़ समस्याएं हैं। फंड संड के बारे में मैंने सबको समझा दिया आपको। फिर भी किसी प्रकार की समस्या आपको समझ में आ रही है, किसी प्रकार का कंफ्यूजन बच गया है अभी, तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए। उन कमेंट के आधार पर मैं लाइव आकर सब कुछ समझा दूंगा, एक एक बच्चे को सब कुछ समझा दूंगा ढंग से लाइव आकर। तो इसलिए आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए किसी प्रकार की समस्या रह गई हो तो। बाकी अपना टिकट सिकट जो कुछ भी कराना है करा लीजिए टिकट।
पंद्रह, सोलह, सत्रह, तीन डेट में है। pdf मेरे पास टेली, मेरे Teligram channel पर pdf पड़ा हुआ है, वहां पर जाके देख सकते हैं और वहां से देख लेंगे कि आपका किस डेट में है। जिस डेट में हो उस डेट से एक दिन पहले आप वहां पर रिजर्वेशन करा लें और टिकट उकट जो भी कुछ करा लेना जाने के लिए करा सकते हैं। बाकी किसी प्रकार की प्रॉब्लम बच गई हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करेंगे। Video को लाइक कर दीजिएगा, शेयर भी कर दीजिएगा और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे इस प्रकार की इन्फॉर्मेटिव Video आपको समय समय से मिलती रहे। धन्यवाद।